अपने हाथों से प्यारी प्यारी चीज़ें बनाकर अपने घर को सजा सकते हैं, अपने मंदिर को स्वर्ग बना सकते हैं। इस तरह से मैं आज आपके साथ आइडिया शेयर करने वाली हूँ। ये सारी चीज़ें हैंडमेड बनी हुई हैं और ये बहुत ही आसानी से घर पर चीज़ें बन जाती हैं। बस हमें थोड़ी सी चीज़ें, ये मोती जो होते हैं मार्केट से लाने होते हैं और फिर आराम से हम ये सारी चीज़ें घर पे बना सकते हैं। चलो चलते हैं। ये चीज़ें कैसे कैसे बनाई थी मैंने हर वीडियो आपसे शेयर की है। अब मंदिर को हम कैसे सजाएँगे तो वही मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। सबसे पहले मैंने चौकी ली है, चौकी पे एक कपड़ा बिछा लिया है और ये मैंने हैंडमेड ही बनाया था। ये भी देखिए कितना प्यारा है। इसे बिछाने के बाद मैं इस पर अपना मंदिर रख दूँगी। यहाँ मैं अपने मंदिर को लक्ष्मी पूजन के लिए सजाने वाली हूँ और इस तरह से ही मैं चौकी पर मंदिर रख के सजाती हूँ। और ये देखिए मैंने बहुत अच्छी तरह से इसे बिछा दिया है और इतना मैंने इधर साइड में गैप रहने दिया है, इधर ही दूसरी साइड में गैप था। दोनों साइड मैंने इक्वल इक्वल ली हैं और हमें जो डेकोरेशन करनी है बराबर साइड से करनी है। और ये देखिए मेरा छोटा सा प्यारा सा मंदिर है, ये मैंने चौकी के ऊपर रख लिया है और इस मंदिर को अच्छी तरह से सेट कर लेंगे। आगे मैंने ये इतनी जगह छोड़ी है क्योंकि जैसे हम दीपक जलाते हैं और कोई भी चीज़ जैसे भोग लगाते हैं हम आगे रख सकते हैं। लक्ष्मी पूजन के लिए जब हम मंदिर को सजाते हैं तो सारी चीज़ें वहीं रख लेते हैं और मैंने ये माला जो है अपने पास रख रखी थी और ये सारी चीज़ें मैंने हैंडमेड बनाई थी और किस तरह से मैंने बनाई है सारी वीडियो मैंने छोटी छोटी करके शेयर की हैं। घर पर हम ये सारी चीज़ें बना सकते हैं और पैसे भी बचा सकते हैं। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमें मार्केट से ख़रीदनी होती हैं, जैसे मोती हैं और ये फ्लावर वगैरह तो अपने घर आसानी से बन जाते हैं। जिस टाइप के आप बनाना चाहते हैं बहुत ही आसानी से चीज़ें बन जाती हैं। क्राफ्ट की चीज़ें आप घर पर ही बना लीजिए और मार्केट से जैसे मोती हैं वो सारी चीज़ें आप ला सकते हो। और जैसे गोटा पत्ती वाले मोती हैं उन्हें आप घर भी बना सकते हो। बहुत सारी चीज़ें मैंने आपको बनाकर शेयर की है। और ये मैंने टेप लिया है, इस तरह से टेप से हम इसे अच्छी तरह से टांग देंगे और इस तरह से हमें ये सेट करनी है। जैसे हमारी दूसरी तरफ हमने अच्छी तरह से टांगी है उसी तरह से हमें इस साइड में ही टांगनी है। इस तरह से हम धीरे धीरे अपने मंदिर को सजा लेंगे। और ये देखिए मेरा फर्स्ट स्टेप क्लियर हो चुका है। अब सेकंड स्टेप में ये देखिए इस तरह की भी मैंने लड़ी बनाई थी, इसे हम बीच में लगाएंगे और ये देखिए कितनी प्यारी लग रही है। जो चीज़ हम हैंडमेड बनाते हैं उनका मज़ा ही और होता है। जैसे चीज़ों को अपने हाथों से बनाते हैं, सजाने के बाद वो और भी प्यारी लगती हैं। और सारी चीज़ों को हम टेप से अच्छी तरह से लगा देंगे। ये देखिए कितनी प्यारी ये लग रही है और बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैंने बनाई हैं और एक महीने पहले से ये सारी तैयारी की थी। ये लोटस वाले फूल मैंने मार्केट से मंगाए थे और कुछ मोती भी मैंने मार्केट से मंगाए थे और इस तरह से मैंने सारी चीज़ें एक स्टेप बाय स्टेप अच्छी तरह से मैंने लगा दी हैं। जब हम चीज़ों को लगाते हैं तो पहले सेट कर कर के देखते हैं किस तरह से ये मंदिर हम लगा रहे हैं और किस तरह से ये अच्छा लगेगा। इस तरह से हम डेकोरेशन करते हैं और फिर बाद में देखते हैं कि ये कैसा लगेगा सजने के बाद। तो स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें हमें साथ ही साथ देखती जा रही थी और करती जा रही थी। और ये देखिए, यहाँ मेरे बेटे दोनों खेल भी रहे थे और मेरी मदद भी करा रहे थे। जब हम कोई भी काम करते हैं तो हमारे साथ हमारे बच्चे भी हमारी हेल्प कराते हैं और क्राफ्ट की चीज़ें तो उन्हें बेहद पसंद होती हैं। तो कहते हैं, मम्मी, मैं कुछ हेल्प कराऊँ? तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, वो मेरी मदद कर देते हैं। और देखिए, इस तरह से कुछ जैसे मैं चीज़ें पूछती हुई हूँ तो वो मुझे बता भी देते हैं। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमें नहीं आती हैं और हमारे बच्चे हमें आइडिया दे देते हैं। और ये देखिए, इस तरह से हम मंदिर सजाने के लिए लाइट भी जलाकर देख रहे थे और ये लाइट जल भी रही थी। तो इस तरह से हमने मंदिर को सजाया है। धीरे धीरे सारी चीज़ें कंप्लीट होती जा रही हैं। और ये देखिए, अभी लाइट लगानी बाकी है और बहुत सारी चीज़ें अभी छोटी छोटी बाकी हैं। मंदिर दीपावली के पूजन के लिए मैं तैयार कर रही हूँ तो सबसे पहले सारी जो मूर्ति होती हैं उन्हें अच्छी तरह से मैं क्लीन कर लूँगी और अच्छी तरह से सारी चीज़ों को क्लीन करके मैं मंदिर में लगा दूँगी। और ये जो मैंने लक्ष्मी पूजन के लिए तस्वीर ली है, बहुत सुंदर लग रही थी। मैं सोच रही थी इसे अच्छी तरह फ्रेमिंग करके लगाऊँगी और लेकिन अभी टाइम कम था तो मैं फ्रेमिंग नहीं करवा रही हूँ। अभी मैं इस तरह से ही लगा दे रही हूँ क्योंकि ये पीछे से अच्छी तरह से फ्रेम में हो जाएगी तो बहुत सुंदर लगेगी और देखने में बहुत अच्छी लग रही थी। तो मैंने अभी तो इस तरह से ही लगा दिया है क्योंकि पूजा होगी, पूजा होने के बाद मैं इसकी फ्रेमिंग करवा लूँगी। तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, बहुत सुंदर लगती हैं और फ्रेमिंग के बिना ये ख़राब भी हो जाएगी। तो ये देखिए मैंने इस तरह से ही सेट कर ली है। तो इस तरह से ये रुक नहीं रही थी, इसका टेप मैंने निकाला नहीं है। तो मैंने ये टेप लिया है, टेप से अच्छी तरह से इसे फिक्स कर देंगे और मूर्तियों को अच्छी तरह से रख देंगे। ये देखिए मैंने कान्हा जी भी बिठा दिए हैं और सारी मूर्ति मैंने अच्छी तरह से लगा दी हैं। इस तरह से हमारे यहाँ पूजा की जाती है। और ये देखिए मैंने दीपावली के लिए अपने मंदिर को कितनी अच्छी तरह से सजा दिया है और कुछ डिज़ाइन मैंने लीव से बनाई है। आप लीव से भी अपने घर को सजा सकते हो। तो लीव जो होती हैं, पीपल की लीव जो होती हैं, बहुत अच्छी होती हैं पूजा के लिए। और आम की जो लीव होती हैं वो भी बहुत अच्छी होती हैं पूजा के लिए। अशोक के पेड़ की जो लीव होती हैं वो भी बहुत अच्छी होती हैं। तो आप सस्ती सी चीज़ों से बहुत अच्छी तरह घर को सजा सकते हो। और ये देखिए मैंने कुछ भी ज़्यादा मार्केट से नहीं ख़रीदा है। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जैसे मोती हैं, ये लोटस वाले फूल हैं, तो इस तरह के जो ख़रीदे हैं और बाकी सारी चीज़ें मैंने घर पर बनाई हैं और बहुत ही आसानी से ये चीज़ें घर पर बन जाती हैं। और थोड़ा टाइम तो लगता है, पर अपने घर को सजाने के लिए थोड़ी सी मेहनत बनती है। इस तरह से जो लीफ से हम डिज़ाइन बनाते हैं, किसी भी तरह की आप डिज़ाइन बना सकते हो, अपने घर को सजा सकते हो। तो आज की जो मेरी डेकोरेशन है आपको कैसी लगी?